दोस्तों, तारक मेहता का उल्टा चश्मा पिछले ऑलमोस्ट तेरह साल होने वाले हैं तारक मेहता शो को कंटिन्यूसली चलते हुए। और हमने देखा है कि दोस्तों, जो पहले के एपिसोड होते थे, वो काफ़ी ज़्यादा फनी होते थे और अभी के जो एपिसोड है, वो इतने ज़्यादा फनी नहीं होते, लेकिन उनमें सस्पेंस क्रिएट किया जाता है। तो ये चीज़ तो चेंज हुई है तारक मेहता शो में। लेकिन दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो हमें पुराने तारक मेहता शो में देखने को मिलती थी, वो कॉमेडी की बात नहीं कर रहा मैं बिल्कुल भी यहाँ पर। तो गाइस जो तारक मेहता शो के पुराने एपिसोड होते थे, उनमें काफ़ी बार इस बात पर चर्चा की जाती थी कि महँगाई कितनी बढ़ती जा रही है। हालाँकि आज के कंपैरिजन में उस टाइम पर महँगाई बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन हाँ हमेशा लगता ही है कि महँगाई बढ़ रही है। लेकिन दोस्तों, आज के टाइम पर तो पेट्रोल की कीमत दोस्तों इतनी तेज़ी से बढ़ी है ना सेंचुरी कर दी। लेकिन दोस्तों यार, तारक मेहता शो में कभी महँगाई को लेकर कोई बात ही नहीं होती। ऐसा लगता है कि पेट्रोल बीस रुपए में मिल रहा है तारक मेहता शो की दुनिया में, या कभी भ्रष्टाचार की बात नहीं होती। पहले इन चीज़ों पर बहुत ज़्यादा बात की जाती थी। तारक मेहता खुद जो लास्ट में उनकी स्पीच होती है, उसमें भी बहुत बार ज़िक्र करते थे। और तारक मेहता शो में इस तरह को काफ़ी अच्छी तरीके से दिखाया जाता था कि आम आदमी किस तरह से महँगाई की मार से परेशान है। लेकिन दोस्तों, अब ऐसा कुछ दिखाया ही नहीं जाता। चलो दोस्तों, कॉमेडी नहीं होती, ठीक है, लेकिन दोस्तों, इन चीज़ों पर भ्रष्टाचार, महँगाई, काला धन, ये सब बातें पहले की जाती थी। लेकिन अब दोस्तों ऐसा क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि दोस्तों, सौ रुपए जैसे ही पेट्रोल पहुँचा तो मेरे माइंड में ये क्वेश्चन भी आया कि पहले तारक मेहता में महँगाई को बहुत ज़्यादा दिखाया जाता था, उसके बारे में बहुत बातचीत की जाती थी, लेकिन अब ऐसा क्यों नहीं किया जाता? तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इसके बारे में? नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक भी सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आप आने वाली अपडेट्स जो है वो मिस ना कर पाएँ।